Welcome दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पर वेलकम कहती हूँ। आज जो हम नॉवल पढ़ने जा रहे हैं वो Albert Camus का नॉवल है जिसका नाम है The Outsider और इसका एक और नेम है The Stranger. इस नॉवल के दो नेम हैं, ठीक है। ये फ्रेंच में लिखा गया है जिसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है। इस नॉवल को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है। जो फर्स्ट पार्ट है उसके अंदर सिक्स चैप्टर्स हैं और जो सेकंड पार्ट है उसके अंदर हमारे पास फाइव चैप्टर्स आते हैं। फर्स्ट पार्ट के अंदर हमारे पास सब्जेक्टिव रियलिटी को दिखाया जाएगा और सेकंड पार्ट के अंदर हमारे पास ऑब्जेक्टिव रियलिटी को बता, बताया जाएगा। इसके अलावा जो हम इस वीडियो में कंटेंट्स को डिस्कस करने वाले वो है character list, summary, themes, title की सिग्निफिकेंस को देखेंगे हम लोग और Important Questions कुछ हैं उनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग Characters की बात कर लेते हैं। जो हमारे पास पहला करेक्टर आता है वो है Meursault, ठीक है। इसको Meursault भी प्रोनाउंस किया जाता है और Meursault भी, ठीक है, लेकिन ये फ्रेंच नेम है, इनकी प्रोनाउंसिएशन में डिफरेंस आ सकता है, ठीक है। Meursault जो है इस नॉवल का सेंट्रल करेक्टर है, ठीक है। ये एक यंग फ्रेंच मैन है जो मर्डर करता है इस नॉवल के अंदर और ये जो मर्डर करता है उस मर्डर को ये बहुत ही माइनर कंसीडर करता है और ये one of the most important absurd characters दिखाया गया है इस नॉवल के अंदर, ठीक है। बहुत ही अब्सर्ड इसका एटीट्यूड है। इसकी मदर की डेथ हो जाती है और ये अपनी मदर के फ्यूनरल पे आता है पार्ट वन में, और पार्ट टू जो है वो इसका सारा ट्रायल के ऊपर गुजरता है कोर्ट के अंदर। अच्छा, अब इसके बाद सेकंड करेक्टर वो है Meursault का बॉस, जो कि एक माइनर करेक्टर है। इसकी इतनी सिग्निफिकेंस नहीं दिखाई गई स्टोरी के अंदर, बस इतना बताया गया कि Meursault अपने बॉस से जो है वो छुट्टी लेके आता है क्योंकि इसकी मदर की डेथ हो गई है, नथिंग एल्स, इतना कुछ इसकी सिग्निफिकेंस नहीं दिखाई गई। फिर नेक्स्ट करेक्टर हमारे पास आता है Céleste का। ये जो है Meursault का फ्रेंड है और इसका एक रेस्टोरेंट है जो कि ना Meursault वहाँ पे रेगुलरली डाइन्स के लिए जाता है और ये Meursault के साथ बहुत ज़्यादा लॉयल दिखाई देता है हमें। नेक्स्ट कैरेक्टर है मामा। मामा जो है ना, यानी कि बेसिकली जो मदर है उसको कहा गया है। मामा जो है इसकी इसकी डेथ हो चुकी है मदर की और सारी स्टोरी जो है मदर की डेथ के अकॉर्डिंग जो है वो चल रही है। मदर की डेथ हो गई है, ट्रायल में डिस्कशन मदर की डेथ के अबाउट होगी। जो तीन साल पहले था Meursault ने अपनी माँ को एक ओल्ड पर्सन्स के होम में भेज दिया था। वैसे तो मदर एंड सन का बहुत ही क्लोज रिलेशन होता है, लेकिन यहाँ पे मदर एंड सन का बहुत ज़्यादा वीक रिलेशनशिप दिखाई देगा हमें। फिर है Director of the home. ये जो डायरेक्टर है ये मैनेजर है ओल्ड पर्सन्स होम का, जहाँ पे Meursault की मदर ने अपने फाइनल थ्री इयर्स स्पेंड किए थे। और ये Meursault को इसकी मदर की फ्यूनरल की तरफ लेके जाता है और पूरे प्रोसेस में उसके साथ रहता है, उसको वॉच आउट करता है। और जब ट्रायल चलता है तो ट्रायल में ये कहता है कि जो Meursault है अपनी मदर की डेथ के बहुत ज़्यादा कोल्ड था, ठीक है।
फिर है हमारे पास अगेन माइनर करेक्टर Caretaker का। Caretaker जो है ये वर्कर है ओल्ड पर्सनस होम में, जहाँ पे Meursault की मदर जो है उसने अपने लास्ट थ्री ईयर स्पेंड किए हैं लाइफ के। Caretaker ने और Meursault ने बिल्कुल कफन के पास बैठकर, जो कफन है उसके बिल्कुल पास बैठकर कॉफ़ी ड्रिंक करते हैं और स्मोकिंग करते हैं सिगरेट्स की। फिर नेक्स्ट करेक्टर है हमारे पास Thomas Pérez का। जो Thomas Pérez है ना, ये बेसिकली एक एल्डरली रेजिडेंट है ओल्ड पर्सनस होम का, जहाँ पे Meursault की मदर भी रह रही थी। और Meursault की मदर की डेथ से पहले ये और पर्जी फेमस हो गए थे, ये सेपरेबल इनसेपरेबल हैं, आपस से अगर अलग नहीं हो सकते हैं ये। और ये उनके फियोन्से के तौर पे मशहूर हो गया था। इसका और Meursault की मदर का रिलेशनशिप जो है ना वो बड़ा इमोशनल दिखाया गया है इस स्टोरी के अंदर। और ये करेक्टर फॉयल दिखाया गया है नरेटर का, यानी कि Meursault का। फिर Nurse का करेक्टर है अगेन माइनर करेक्टर जो कि फ्यूनरल में साथ थी। फिर है हमारे पास मैरी करेक्टर, मैरी का करेक्टर।
अब ये जो Marie Cardona है ये बेसिकली गर्लफ्रेंड है Meursault की।
और उससे बिल्कुल ऑपोजिट व्यूज़ रखती है। जैसा कि ये कन्वेंशनल यंग वुमेन है और अपनी लाइफ को एंजॉय करती है, ठीक है, ये फिल्म्स को एंजॉय करती है, बीच को एंजॉय करती है, जबकि Meursault की लाइफ में एंजॉय एंजॉयमेंट नाम का कोई लफ्ज़ ही एग्जिस्ट करता ही नहीं है। ये Meursault से शादी करना चाहती है, लेकिन Meursault जो है उसका इनडिफरेंट एटीट्यूड है टूवर्ड्स मैरिज, ठीक है। तो वो पूछती है क्या तुमसे शादी करोगे, वो कहता है अगर तुम चाहते हो तो मैं तुमसे शादी कर लूँगा, ठीक है। तो ये पूछती है क्या तुम मुझे पसंद करते हो, वो कहता है पसंद तो मैं करता नहीं, लेकिन तुम शादी करना चाहती हो तुमसे मैं शादी कर लूँगा। लाइक थ्रू एंड थ्रू हम स्टोरी में देखेंगे इसका बड़ा अब्सर्ड एटीट्यूड है, ठीक है, और ये जो है थोड़ी बहुत इमोशंस रखती है। इसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है Emmanuel का, और ये अगेन माइनर करेक्टर है और ये फ्रेंड है Meursault का, ठीक है, और दोनों एक ही ऑफिस में काम करते हैं। ना सिर्फ ये ऑफिस में फ्रेंड है बल्कि ऑफिस के बाहर भी फ्रेंड्स हैं। फिर है हमारे पास Raymond Sint का करेक्टर। Raymond Sint का करेक्टर बहुत सिग्निफिकेंट करेक्टर है क्योंकि ये सिन कमिट करता है। इसके अंदर सिन क्या है, अरब गर्ल को, अपनी गर्लफ्रेंड को जिसका नाम अरब गर्लफ्रेंड है उसको मारता है, ठीक है। उसके अलावा बड़ा अग्रेसिव यंग मैन है और ये जो है Meursault से बहुत क्लोजेस्ट फ्रेंडशिप डेवलप कर लेता है, ठीक है। और उसके अलावा ये एक पिम्प के नाम से बड़ा मशहूर है। फिर नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है Salamano का। Salamano जो है इसके पास हमारे पास स्टोरी में दिखाया गया है एक ऐसा कैरेक्टर जिसके पास एक डॉग है। और जो ये ओल्ड Salamano है ना, ये बेसिकली Meursault का नेबर भी है और साथ ही साथ इसके पास मैंने बताया था एक डॉग है और जिसको ये मारता है और जब डॉग गुम जाता है तो ये रोता है उसके लॉस के ऊपर, ठीक है। तो ये भी कंट्रास्ट दिखाया गया Meursault के साथ कि Meursault की माँ मर गई, वो नहीं रोया, लेकिन जो Salamano है उसका डॉग गुम जाता है तो वो उसके ऊपर कितना अफसोस कर रहा है कि जो इंसान के लिए जानवर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंसान के लिए इंसानों के मुकाबले में, ठीक है। फिर नेक्स्ट कैरेक्टर हमारे पास आता है Chaplain का।
ये एक प्रीस्ट है जो कि अगेन अननेम्ड, इसका भी कोई नाम नहीं लिया गया स्टोरी के अंदर, ठीक है। अब ये जो है ना, ये मैन ऑफ फेथ है और इस स्टोरी के अंदर उसने क्या दिखाया गया है राइटर ने, राइटर ने दिखाया है नाइलिस्ट एटीट्यूड, कि वो लोग जो कि गॉड पे बिलीव नहीं करते, ठीक है। एग्जिस्टेंशियलिज्म दिखाया है राइटर ने इसके अंदर कि ठीक है, जिनके लिए एग्जिस्टेंस मैटर करती है लेकिन वेज मैटर नहीं करते हैं। अब्सर्डिज्म दिखाया है। मैंने थिएटर ऑफ अब्सर्ड के ऊपर इन डिटेल वीडियो बना रखी हुई है जिसके अंदर मैंने Albert Camus के मिथ ऑफ सिसिफस को भी डिफाइन किया है। तो अगर आप वो वीडियो देख लेंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा इस वीडियो को देखने में, ताकि आपको थिएटर ऑफ अब्सर्ड क्लियर हो जाए। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वो देख लीजिएगा। अच्छा, Chaplain जो है मैंने बताया ये मैन ऑफ फेथ है और ये जो है ये थ्रू आउट द स्टोरी जब एंडिंग होती है सेकंड पार्ट के अंदर Meursault को कहता है कि तुम क्रिश्चियनिटी पे बिलीव करो, तुम रिलीजन पे बिलीव करो, लेकिन Meursault जो है वो इसके बिलीव को और इस पर्सन को डिनाई करता है, इसकी बात नहीं मानता। चलिए, ये तो हो गया हमारा Characters के बारे में कुछ इंट्रोडक्शन। अब बात करते हैं अपनी स्टोरी की, स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। अब जब Summary शुरू होती है, Summary के स्टार्ट में बताया गया है, जो टेक्स्ट है मैं वो पढ़ती हूँ, पहला पैराग्राफ पहला जिसमें बताया गया, अब वो सुने ज़रा। कहता है, mother died today और maybe yesterday, I can't be sure. The telegram from home says your mother passed away, funeral tomorrow, deep sympathy, which leaves the matter doubtful. It could have been yesterday. अब बिल्कुल जब स्टार्टिंग पे है, स्टार्टिंग पे हम लोगों को क्या नज़र आ गया पहली कोटेशन में, एग्जिस्टेंशियलिज्म, ठीक है, लॉस ऑफ बॉन्डिंग दिखाई गई है हमारे पास यहाँ पे, नैरेटिव फर्स्ट पर्सन में है, ठीक है। अब उसके बाद क्या है कि बताया गया है इसके अंदर कि माँ की डेथ हो गई है, ठीक है, डीप सिंपैथी, कितना ही अब्सर्ड एटीट्यूड दिखाया गया है उसके अंदर कि अब जब माँ की डेथ हो गई है, कोई श्योरिटी भी नहीं है कि कल मरी है, ठीक है, या फिर आज मरी है, आई कांट बी श्योर। तो जब लाइन स्टार्ट होती है, the famous lines introducing Meursault's mother's open the novel, ठीक है, ये बिल्कुल स्टार्टिंग में जो मैंने लिखा हुआ है। अब इसमें क्या बताया गया, मैंने आपको जैसे कि बताया कि Meursault की मदर की डेथ हो गई है और डेथ कल हुई है या आज हुई है, ठीक है, कहता है आई कांट बी श्योर, यानी कि फर्स्ट पर्सन नैरेटिव है, राइटर जो करेक्टर खुद है Meursault, वो अपनी लाइफ को यहाँ पे बता रहा है, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट पार्ट जो है सब्जेक्टिव जो रियलिटी है उसे डिस्कस करेगा। अच्छा, नेक्स्ट पैराग्राफ में बताया जाता है कि शिपिंग क्लर्क की जॉब करता है, ठीक है, और बताया गया है जो सेटिंग है इस नॉवल की, वो सेटिंग क्या है, अल्जायर्स, ठीक है। अल्जायर जो है वो शुमाली अफ्रीका का एक शहर है, वो सेटिंग रखी गई है। और जो अल्जायर है ये हाइब्रिड कल्चर यहाँ पे रहते हैं, यानी कि यहाँ पे फ्रेंच कल्चर भी रहता है, अरब कल्चर भी रहता है, डिफरेंट कल्चर जो है ना वो इकट्ठे यहाँ पे रहते हैं, पिक एंड मिक्स, होमी के भाभा का कॉन्सेप्ट। तो डिफरेंट कल्चर्स जो है यहाँ पे इकट्ठे होकर रह रहे होते हैं यहाँ पे। तो हम इस नॉवल के अंदर ना अब्सर्डिज्म, एग्जिस्टेंशियलिज्म, नाइलिज्म के साथ साथ ना पोस्ट कॉलोनियल एलिमेंट्स भी देखेंगे, ठीक है। चलिए अब डिस्कस करना दोबारा शुरू करते हैं।
अब नेक्स्ट पैराग्राफ में बताया कि ये शिपिंग क्लर्क की जॉब करता है और इसने जॉब से ऑफ लेना है। और हमें बताया गया कि इसकी जो मदर है वो कहाँ पे रहती है, वो aged person, the home for aged persons it at Marengo, यहाँ पे रहती है, जो कि फिफ्टी माइल्स अवे है फ्रॉम अल्जायर्स। ठीक है, जहाँ पे इसकी जो सिटी जिस जगह पे रह रहा है, जिस कंट्री में, वो कंट्री का नेम भी रिवील होता है। और अब इस अब्सर्ड पर्सन का अब्सर्ड एटीट्यूड देखें, जब ये ऑफ लेने के लिए गया है तो क्या कहता है, sorry sir but it's not my fault you know. अब मदर की डेथ हो गई तो कहता है sorry sir it's not my fault. तो ये करेक्टर का अब्सर्डिज्म, अब्सर्ड एटीट्यूड शो करता है। तो इसका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, ना वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसका ये भी है, discuss the character of Meursault in context with the theory of absurdism. ठीक है, ये भी इसका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो Meursault as a absurd character, इसके लिहाज से भी आपने देखना है इस नॉवल को। अच्छा, Summary स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैं आपको बता रही थी, Meursault जो नरेटर स्टोरी का, वो शुमाली अफ्रीका के शहर अल्जायर में रहता है। वहाँ पे शिपिंग क्लर्क की कंपनी के अंदर क्लर्क की नौकरी कर रहा है और एक टेलीग्राम के ज़रिए इसको इन्फॉर्मेशन दी गई है कि इसकी जो मदर है उसकी डेथ हो चुकी हुई है और वो नहीं जानता इसकी वालदा की कब डेथ हुई है, क्योंकि जो इसने टेलीग्राम सुना था उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ यही मेंशन था कि कल जनाजा है। फिर वो दफ्तर में जाता है छुट्टी के लिए। अब वो जो छुट्टी लेता है तो छुट्टी लेने के बाद बताता है कि जो एल्जायर है उससे फिफ्टी मील दूर है मरिंजो। ठीक है, मरिंजो के लिए वो निकल पड़ता है। अब उससे पहले क्या होता है, जब ये निकलता है ना बस में सवार होने से पहले, ये सोचता है कि अपना फेवरेट होटल जो है ना इसका सेलेस्टियल, वहाँ पे जाए, वहाँ पे जाके नाश्ता कर लूँ, ये सोचता है। वहाँ जाकर ना ये क्या करता है, खाना खाता है और सोचता है कि क्यों ना मैं अपने फ्रेंड Emmanuel जो है उसके अंकल की कुछ डेज पहले ही डेथ हुई थी, उससे मॉर्निंग बैंड ले लूँ। इनमें एक ट्रेंड था कि ये ब्लैक किस्म की टाई बांधते थे जिसको मॉर्निंग बैंड का नाम दिया जाता था, और वो टाई किस चीज़ को इंडिकेट करती थी कि इनके किसी प्यारे की डेथ हो चुकी हुई है। ठीक है, तो कहता है मैं उससे मॉर्निंग बैंड ले लूँ। अब यहाँ पे करेक्टर का अगेन अब्सर्ड एटीट्यूड दिखाया गया हुआ है कि माँ की डेथ हुई है, पहले किसके लिए कॉन्शियस है, अपने लंच के लिए कॉन्शियस है। फिर ये नहीं कि मैं न्यू ब्लैक टाई खरीद लूँ, मेरी माँ की डेथ हो गई है, कहता है मैं फिर जो है ना ब्लैक टाई जो है ना मॉर्निंग की, वो अपने दोस्त से उधार मांग लेता हूँ। इमोशनलेस पर्सन दिखाया गया है कि किसी की मदर की डेथ हो जाए तो सब जानते हैं कि उसकी क्या फीलिंग होती है जब मदर की डेथ हो जाए या मदर आपको छोड़ के चली जाए, तो ये फीलिंग एक लाइक जिसको बयान नहीं कर पाता बंदा, वैसे की फीलिंग होती है। लेकिन यहाँ पे करेक्टर जिसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, इमोशनलेस। फिर उसके बाद जो ये करेक्टर है हमारा Meursault का, ये बस में सफ़र करके पहुँचता है होम फॉर द एज्ड, उस जगह पे जहाँ पे इसकी वालदा रहती थी। जब वो वहाँ पे पहुँचता है तो इसकी मुलाकात डायरेक्टर से होती है। वो इसको अपनी वालदा का आखिरी यानी कि ना टाइम पे फेस देखने का कहता है कि तुम लास्ट टाइम अपनी मदर का फेस देखना चाहोगे।
कहता है now I suppose you would like to see your mother. आगे से रिस्पॉन्स कहता है I rose without replying and he led the way to the door. कि इसने कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया, मीन्स अब ये फेस भी देखना नहीं चाहता अपनी मदर का, इसका है जल्दी से डेथ बॉडी को दफनाए और ये वापस चला जाए।
तो उसके बाद नर्सिंग होम से Caretaker आता है और वो कहता है कि अगर आप डेड बॉडी को, हमने डेड बॉडी को सील कर दिया है, अगर आप डेड बॉडी को दोबारा देखना चाहते हैं तो बता दें, मैं उनकी डेड बॉडी को खोल दूंगा। तो Meursault जो है ना वो रिफ्यूज़ कर देता है, कहता है नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब इस पर Caretaker बड़ा हैरान होता है। अब क्या है, सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती, this is absurdism, ठीक है, कि ऐसा बिहेवियर जो कि आपका बिहेवियर एक्सेप्टेबल नहीं है सोसाइटी के लिए, वो अब्सर्डिज्म के अंदर आ जाता है कि unexpected behaviour. Second most important चीज़ हम स्टोरी के अंदर देखेंगे वो होगा फिजिकल सेटिंग। फिजिकल सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी देखेंगे हम लोग एनवायरनमेंट के लिहाज से Meursault के मूड भी जो है ना वो चेंज होते रहते हैं, मूड स्विंग्स। और इसके अलावा फिर बताया गया स्टोरी के अंदर कि इस रात जो है Meursault अपनी जो वालिदा है, उसकी जो मदर है, उनकी डेड बॉडी के सामने विजिल का जो है ना अरेंजमेंट करवाता है। और वहाँ पे Caretaker और ये Meursault मिलकर क्या करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, कॉफ़ी पीते हैं और सो जाता है, ठीक है। तो अब ये क्या है, इसकी लाइफ के अंदर एक ही अब्सर्ड रूटीन चलती है, ईट ड्रिंक एंड स्लीप, ठीक है। ये रूटीन हम देखेंगे। इसको नींद बहुत आती है, इसको भूख बहुत लगती है, ठीक है, और ये क्या है, एलियनेटेड पर्सन है थ्रू आउट द स्टोरी. अब नेक्स्ट मॉर्निंग जनाजा का टाइम है। जनाजा के टाइम पे वो नर्सिंग होम के डायरेक्टर से मिलता है। डायरेक्टर, डायरेक्टर जो है उसको बताता है कि नर्सिंग होम में तुम्हारी जो मदर है, इनका एक बहुत ही करीबी दोस्त है, इसका नाम है Thomas Pérez। Thomas Pérez जो है ना तुम्हारी मदर का बहुत ही करीबी दोस्त है, वो भी जना, जनाजे में ना लाइक ज्वाइनिंग करेगा, जनाजे में हमारे साथ हो जाएगा। अब जब सारे के सारे लोग जनाजे की तरफ जा रहे होते हैं तो उस टाइम जो Meursault होता है उसका थ्रू एंड थ्रू फोकस होता है किसके ऊपर, इन्वायरमेंट के ऊपर। The sky was already a blaze of light. In the full glare of the morning sun, with everything shimmering in the heat haze, there was something inhuman, discouraging about this landscape. फिर उसके बाद जब फ्यूनरल की तैयारी हो रही होती है इस एनवायरनमेंट के अंदर, तो कोई पूछता है Meursault से कि व्हाट वाज हर एज, तुम्हारी माँ की एज क्या थी? तो कहता है well she was getting on. As a matter of fact I did not know exactly how old she was. अब अपनी मदर की एज भी नहीं पता तो ये भी एक्सेप्टेबल नहीं है सोसाइटी के अंदर। अब उसके बाद बताता है बहुत गर्मी थी, बहुत गर्मी के अंदर माँ का जनाजा था, जब उनको दफनाया जा रहा था तो मेरा पूरा कंसंट्रेशन किसके ऊपर था, सिर्फ और सिर्फ सेटिंग के ऊपर, इन्वायरमेंट के ऊपर मेरा पूरा कंसंट्रेशन था और मुझे जो है ना जनाजे के बारे में कुछ भी याद नहीं था, ठीक है। और उसके बाद क्या है, वो कहता है माँ का फ्यूनरल हो गया, really nothing in my life has changed, मेरी लाइफ के अंदर कुछ भी नहीं बदला।
अब सेम नाइट सैटरडे का दिन था, ठीक है, वो बड़ा ही खुश खुश वापस अल्जायर्स पहुंच जाता है। अब नेक्स्ट डे जो है ये जाता है समंदर पे swimming के लिए। वहाँ पे इसकी मुलाकात होती है मैरी से। मैरी जो है वो भी इसके साथ दफ्तर में काम किया करती थी इसके ऑफिस में। फिर इस शाम जो है ना दोनों थिएटर में ना एक कॉमिक मूवी देखने के लिए जाते हैं और वापसी वो दोनों जो है Meursault के घर में ही रात गुजारते हैं। उसके बाद जब सुबह होती है तो Meursault जब उठता है तो देखता है मैरी चले गई होती है वहाँ से अपने घर वापस। और वो दोपहर तक बिस्तर पर लेटा रहता है और शाम को खिड़की से बाहर लोगों को गुजरते देखता रहता है। अब इसके बाद क्या होता है, मंडे, ठीक है, Meursault वापस अपने काम पर जाता है और वहाँ अपने दोस्त Emmanuel के साथ दोपहर का खाना खाता है और शाम तक वो दफ्तर में काम करता है। रात को जब वो अपने अपार्टमेंट की सीढ़ियाँ चढ़ रहा होता है तो इसकी मुलाकात एक ओल्ड शख्स Salamano से होती है जो कि अपने बीमार डॉग के साथ ना इसी बिल्डिंग के अंदर रह रहा होता है जहाँ पे Meursault रहता है। और यहाँ पे जो Raymond है, वो सॉरी Meursault है, उसकी मुलाकात Raymond Sint से भी होती है, जिसके बारे में ना ये रूमर्स फैली हुई हैं कि ये एक पिम्प है, यानी वो औरतों का कारोबार करता है। Raymond जो है इनविटेशन देता है Meursault को डिनर का, ठीक है, तो जो Meursault है वो एक्सेप्ट कर लेता है उसके इनविटेशन को। फिर उसके बाद जब Raymond के पास जाता है वो वो डिनर पे, तो Raymond जो है Meursault को अपनी स्टोरी सुनाता है, ठीक है। वो बताता है कि कैसे उसको एक द अरब गर्ल, ठीक है, अब मैंने यहाँ पे देखना आप कुछ वर्ड्स बोलूँगी उनके ऊपर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा आप। बताता है कि कैसे एक द अरब गर्ल है जिसने उसके साथ ना लाइक बेवफाई की और फिर उसकी इससे लड़ाई होगी, तो इस ड्यूरेशन में एक द अरब मैन, ठीक है, एक अरब मैन है, उससे किसकी आ, ये Raymond की फाइटिंग हो गई थी। कहता है मैं उससे बदला लेना चाहता हूँ और बदला लेने के लिए तुमने मेरी मदद करनी है, तुमने एक लेटर लिखना है और लेटर लिख के उसको द अरब गर्ल की तरफ भेजना है ताकि वो वापस मेरे पास आए और मैं उससे अपना बदला ले सकूँ। Meursault मान जाता है, वो एक लेटर लिखता है और वो द अरब गर्ल को लेटर भेज देता है। लेटर लेकर वो दोबारा वापस आती है इसके पास, Raymond के पास, और Raymond जो है वो उससे बदला लेता है और Raymond उस लड़की को, द अरब गर्ल को बहुत ज़्यादा मारता है, ठीक है। और जब वो उसको मार रहा होता है इसी दौरान पे, क्योंकि सैटरडे का डे होता है, तो मैरी और Meursault इकट्ठे होते हैं अपने अपार्टमेंट में और वो इनके मार धाड़ की आवाज़ें सुनते हैं और अपने रूम से बाहर आ जाते हैं। और जब ये हॉल में जाते हैं दोनों तो देखते हैं वहाँ पे एक पुलिस वाला आया होता है और पुलिस वाला जो है वो Raymond के मुंह पे थप्पड़ मारता है और कहता है कि तुम्हें पुलिस स्टेशन आना होगा। Raymond कहता है Meursault से कि क्या तुम मेरे लिए गवाही दोगे, वहाँ पे विटनेस बन के आओगे? तो Meursault कहता है ठीक है मैं आ जाऊँगा।
अब जब इससे पहले जब पुलिस वाले ने उसको मारा, उस ड्यूरेशन पे Raymond ने क्या किया, Raymond लड़के की तरफ मुड़ा, लड़की की तरफ दोबारा मुड़ा, उसने कहा do not you worry my pet, we will meet again. Pet जो है एनिमल को कहते हैं, और यहाँ पे फेमिनिज्म हमारे पास सामने आ जाता है कि इसने अरब गर्ल को क्या कहा, पेट कहा, एनिमल बना दिया। अब एक और चीज़ मैं यहाँ पे अभी Summary को स्टॉप करके क्रिटिसिज्म करना चाहूँगी अभी कि देखें, हमने देखा the Arab man, the Arab girl, ठीक है, और ये सेटिंग कौन सी दिखाई गई है, अल्जायर की। अगर हम पोस्ट कॉलोनियल कॉन्टेक्स्ट में देखें तो फ्रेंच जो है ये वाइट मैन होते हैं, ठीक हो गया, और इसके बाद जो यहाँ पे अल्जायर के अंदर अरब जो है ये ब्लैक्स कंसीडर होते हैं। तो फ्रेंच हमारे पास ओरिएंट हो गए, सॉरी ऑक्सीडेंट हो गए, और जो ये हैं अरब हमारे पास क्या हो गए, ओरिएंट हो गए। और जैसा कि एडवर्ड सईद ने कहा था कि शुरू से ही ऐसा होता आ रहा है कि ओरिएंट जो है वो एक्सप्लॉइट होते आ रहे हैं ऑक्सीडेंट के हाथों। यहाँ पे भी ऑक्सीडेंट यानी कि Raymond ने एक्सप्लॉइट किया ओरिएंट यानी कि द अरब गर्ल को। और अगर हम दूसरा कॉन्टेक्स्ट देखें इसमें पोस्ट कॉलोनियल एलिमेंट का, तो होमी के भाभा वो हाइब्रिड की बात करता है, पिक एंड मिक्स की बात करता है, ठीक है। तो यहाँ पे अल्जायर के अंदर हाइब्रिड कल्चर इकट्ठे रह रहे हैं, डिफरेंट कल्चर्स इकट्ठे रह रहे हैं, जैसे कि फ्रेंच हो गया और साथ में अरब्स के हो गया, ठीक हो गया। अब तीसरा एलिमेंट देखें कि ऑक्सीडेंट ने कैसे एक्सप्लॉइट किया ओरिएंट को, द अरब कहकर, कोई नेम नहीं दिया गया यहाँ पे, ठीक है ना। अरब गर्ल, गर्ल का नेम मेंशन है, लेकिन गर्ल कौन है पता नहीं, नाम क्या है पता नहीं। अरब मैन मेंशन है, अरब कौन है नेम नहीं दिया गया, कि उनको मार्जिनलाइज कर दिया गया, उनकी वॉइस को वॉइसलेस कर, कर, करके रख दिया गया। जैसा कि स्पिविक कहती है कैन द सबाल्टर्न स्पीक के अंदर कि क्या आ, क्या जो होते हैं ये सबाल्टर्न्स जो होते हैं उनकी वॉइस होती है, उनकी वॉइस होती है, उनको दबा दिया जाता है, ऐसे ही है ना। तो यहाँ पे भी क्या किया गया, यहाँ पे भी इनकी वॉइस को सप्रेस कर दिया गया, इनके नाम को छुपा कर इनकी आइडेंटिटी क्राइसिस क्रिएट कर दी गई। चलिए हम Summary को दोबारा कंटिन्यू करते हैं। मैंने बताया था कि फिर Raymond कहता है उसको क्या तुम मेरी गवाही दोगे, तो आगे से कहता है उसको कि so I agreed to be his witness, कि मैं इसका गवाह बनने के लिए तैयार हो गया। अब इसी ड्यूरेशन में इनकी मुलाकात, जो Raymond है ना, Raymond की मुलाकात हुई Salamano से, ठीक है, जिसको बताता है कि इसका कुत्ता भाग गया है। फिर इसके बाद जो है Meursault और मैरी इनकी मुलाकात होती है, और राइटर बताता है, इनके जो नरेटर वो बताता है, Mary came that evening and asked me if I would marry her, क्या मैं उससे शादी करूँगा। I said I didn't mind, कोई बुरा नहीं, ठीक है। If she was keen on it we would get married, we would get married, कहता अगर तुम चाहते हो तो हम शादी कर सकते हैं। फिर उसके बाद कहती है मैरी, नरेटर बताता है कि उसने मुझसे पूछा इफ़ आई लव्ड हर, तो I replied much as before that her question meant nothing और next to nothing, but I supposed I did not. तो नथिंगनेस दिखाई गई है इसके अंदर, इंपॉर्टेंट कोटेशन है अब्सर्डिज्म के लिहाज से।
कि फ्यूटाइल एफर्ट दिखाई गई है to create meaning in meaningless world, meaningless life. फिर बताती है कि उसने मुझसे पूछा if that's how you feel, she said why marry me, कि अगर तुम ऐसे ही फील करते हो तुम मुझसे शादी क्यों करना चाहते हो। तो कहता है आगे से I explain that it had no importance really, but if it would give her pleasure we could get married right away. I pointed out that anyhow the suggestion came from her, as for me I would merely said yes. फिर उसने कहा कि तुम पता है मैरिज सीरियस मैटर है, तो उसने कहा नो। तो हर बार जो है ना हमारे पास इसका अब्सर्ड रिस्पॉन्स ही आएगा, जैसा कि नेक्स्ट टाइम वो पूछती है कि अगर तुमसे कोई और गर्ल कहती है शादी करने के लिए तो तुम क्या करते, ठीक है, I mean a girl you liked in the same way as you like me, फिर तुम क्या करते। तो कहता क्या तुम उससे भी शादी कर लेते, तो कहता नेचुरली, ठीक है। फिर उसने शॉर्ट आंसर में अब्सर्ड आंसर में अब्सर्ड बिहेवियर में रह के उसने अपना रिस्पॉन्स दिया कि हाँ नेचुरली है। तो ये एक इंपॉर्टेंट कन्वर्सेशन थी, ठीक है। अब इसके ऊपर जो है अब्सर्डिज्म का आंसर भी अच्छा सा प्रिपेयर हो सकता है एटीट्यूड के अंदर। अच्छा, फिर उसके बाद क्या होता है, इन दोनों की इंगेजमेंट हो जाती है। अब संडे को मैरी, Meursault और रेमंड जो है, Raymond जो है ना वो जाते हैं सी साइड की तरफ, समंदर की तरफ जाते हैं। वहाँ पे Raymond का एक दोस्त होता है मैसून, मैसून ने ना इनको इनवाइट किया होता है अपनी तरफ। अब ये जो है ना Raymond, मैरी और Meursault Raymond के फ्रेंड मैसून की तरफ गए हैं जो समंदर के बिल्कुल पास है। अब वहाँ पे जो है ना वो समंदर के अंदर ना swimming करते हैं, बड़ा ज़्यादा इंजॉय करते हैं इस चीज़ को। अब दोपहर का खाना खाते हैं। अब इस टाइम क्या होता है, मैं Raymond और जो Meursault है ना दोपहर का खाने के बाद Raymond, Meursault और मैसून, इन तीनों का सामना जो होता है ना अरब्स के साथ होता है, द ग्रुप ऑफ अरब्स। और उन ग्रुप्स उन ग्रुप्स ऑफ अरब के अंदर, सॉरी उन ग्रुप ऑफ अरब्स के अंदर एक उस लड़की का भाई भी होता है जिसको Raymond ने मारा हुआ होता है, ठीक है। तो उनमें से जो उसका भाई होता है ना वो खंजर निकाल के Raymond को ज़ख्मी कर देता है। अब ना Raymond और Meursault जो है ना वो वहाँ से चल जाते हैं वापस। जब वापस जाते हैं फिर उसके बाद Raymond अपने ज़ख्म पे पट्टी करने के बाद ना Meursault को लेकर इन अरब्स की तलाश में निकल जाता है। जब निकलता है ना तो वो चश्मे के ऊपर बिल्कुल ना वहाँ पे जहाँ पे पानी नहीं होता उस जगह पे ना देख लेते हैं कि वहाँ पे अरब बैठा हुआ है, उन अरब को देख लेते हैं। Raymond जो है ना अपनी गोली निकालता, कहता है अपनी गन से इसको मार दूंगा। अच्छा ये भी एक देख लें, गन और खंजर, खंजर और तलवार, ठीक है, ये स्वॉर्ड जो है ना ये बहुत ही पहले ट्रेडिशंस में यूज़ होता था, ट्रेडिशनलिस्ट एलिमेंट है, ठीक है। तो इसको हम पोस्ट कॉलोनियल एलिमेंट से रिलेट कर सकते हैं कि जो इन्फीरियर किस्म का हथियार है ना, जैसे कि स्वॉर्ड हो गया और खंजर हो गया, वो अरब्स को पकड़ाया गया है, ठीक है, जिनको नेम भी नहीं किया दिया गया। और जो सुपीरियर किस्म का यानी कि जो मॉडर्न इन्वेंशन हुई जैसे कि गन है, वो गन जो है ना किसको दी गई, फ्रेंच मैन को, वाइट मैन को दी गई है, ठीक है। अब Raymond जो है वो अपना गन पकड़ता है और वो उनको मारने के लिए जाता है, तो Meursault उसको रोक देता है, कहता है नहीं यार बुरी बात है, नहीं मारना, ठीक है, उनको रोक देता है और उससे गन पकड़ लेता है वो। फिर दोनों वापस आ जाते हैं। लेकिन इसके बाद जो Meursault है, Meursault वापस दोबारा जाता है उस जगह पे, सी साइड पे, खुद को रिलैक्स करने के लिए।
और जब खुद को रिलैक्स करने के लिए जाता है तो वहाँ पे बहुत गर्मी होती है, ठीक है। कहता है जो गर्मी, सन वाज हॉट, सूरज बहुत गर्म था, ठीक है, बहुत गर्मी होती है इसको, उस गर्मी का इसके ऊपर बहुत बुरा असर होता है। और वहाँ पे क्या होता है, वही अरब मैन वहाँ पे लेटा हुआ होता है। और यहाँ पे जो हमारा नरेटर है वो नरेशन करते हुए कहता है, it was just the same sort of heat as at my mother's funeral and I had the same disagreeable sensations, especially in my forehead, where all the veins seemed to be bursting through the skin. I could not stand it any longer and took another step forward. I knew it was a fool thing to do. I would not get out of the sun by moving on a yard or so. But I took the step, just one step forward, and then the Arab drew his knife and held it up toward me, athwart the sunlight. अब यहाँ जब इवेंट की बात हो रही है, इन्वायरमेंट की बात हो रही है, कहता बहुत गर्मी थी, कहता अनइंटेंशनली उसको अपने स्टेप्स उठाने पड़ रहे थे। जब वो क्या आगे गया, कहता अरब ने अपना नाइफ निकाला और विदाउट एनी रीज़न उसने क्या किया, कहता and my grip closed on the revolver, कहता मैंने रिवॉल्वर उठाई और चार गोलियां चला दी। पहले एक गोली चलाई, फिर चार मज़ीद गोलियां चलाकर उसने उस अरब को मार दिया। और ये क्लाइमेक्स था, ठीक है, नॉवल का, ठीक है। अब उसने जब उसको मार दिया तो यहाँ पे हमारा पार्ट वन एंड हुआ और पार्ट टू जब हमारा स्टार्ट होता है वो सारा का सारा किसके ऊपर बेस कर रहा है, वो सारा का सारा Meursault के अरेस्ट होने के बाद की स्टोरी है, नरेशन है, जिसमें ये जो Meursault है वो ऑब्जेक्ट बन गया है बीइंग जज्ड बाय सोसाइटी, कि सोसाइटी जज करती है पर्सन को, ठीक है। इसमें कोई इमोशंस नहीं है किसके अंदर, in the tone of Meursault, ठीक है। नैरेटिव जो इसके अंदर ऑब्जेक्टिव हो चुकी हुई है and no presence of emotions, ठीक है। Meursault is now judged by the society, society इसको जज कर रही है इसके अंदर। और इस पार्ट के बिल्कुल स्टार्ट पे कहता है वो, I was questioned several times immediately after my arrest. और फिर इसका जो वकील है Meursault का, वो फील करता है कि जो Meursault है उसको अपने जुर्म के ऊपर कोई भी किस्म का अफसोस नहीं है, ठीक है। और ये बड़ा सिग्निफिकेंट लाइन है जो चीज़ इंडिकेट करती है कि वाइट मैन को जो ब्लैक्स हैं उनकी डेथ मैटर नहीं करती, उनके लिए उनका उनका मर्डर करना मैटर नहीं करता, उनके लिए बहुत छोटी सी चीज़ होती है। इसके बाद Meursault को मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है। जो Meursault जो है ना उसको समझ नहीं पाता वो, जैसा कि अब वो डिस्कस क्या करता है, अब डेथ किसकी हुई है, मर्डर किसका हुआ है, अरब का, लेकिन उसका यहाँ पे कंसर्न किसके साथ है, उसकी मदर के साथ। मजिस्ट्रेट ने भी मार्जिनलाइज कर दिया अरब के मर्डर को, ठीक है। वो क्या कहता है कि जो मजिस्ट्रेट है वो उसकी जो वालदा है उसकी डेथ के ऊपर उसका जो बिहेवियर था बड़ा अब्जर्ड था, उसके ऊपर उसको जो है ना कोई अफसोस नहीं हो किसी भी किस्म का, ठीक है। तो ये भी बात समझ नहीं आती मजिस्ट्रेट के।
और इसने जो मर्डर कर दिया है ब्लैक का, ठीक है, सॉरी एक अरब का, तो उसके ऊपर भी इसको कोई अफसोस नहीं हुआ। ये चीज़ मजिस्ट्रेट की समझ से बाहर है। और मजिस्ट्रेट जब पूछता है उससे कि तुमने क्यों मारा ब्लैक को, अरब को, तो कहता है because it was too hot, because sun was hot. फिर जो मजिस्ट्रेट है वो क्या करता है, वो Meursault के सामने क्रूसिफिकेशन का साइन दिखाता है और कहता है तुम यहाँ पे कन्फेस करो कि तुम गॉड को मानते हो, ठीक है। अब वहाँ पे जो है जो हमारा कैरेक्टर Meursault है वो गॉड को मानने से भी इनकार कर देता है, जो कि एक नाहिलिस्ट एटीट्यूड है, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास पता लगता है कि ये एंटी क्राइस्ट है जो Meursault है, और वो कहता है he does not believe in God. इसी ड्यूरेशन में एक दिन मैरी जो है जेल में Meursault से मुलाकात के लिए आती है और इस दौरान ना वो मुस्कुराने की कोशिश करती है और ना बड़ा होप का इजहार करती है कि वो अपने जुर्म से ना जल्दी फारिग हो जाएगा और हमारी शादी हो जाएगी। लेकिन Meursault कोई रिस्पॉन्स नहीं देता। Meursault जब जेल में अपने ट्रायल का इंतज़ार कर रहा होता है ना, तो वो आहिस्ता आहिस्ता ना जेल की लाइफ का भी आदी हो जाता है, ठीक है। शुरू शुरू में उसको मुश्किल होती है कि अब किस तरह किसी वुमेन के पास में नहीं जाएगा और कोई स्मोकिंग नहीं करेगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो इस लाइफ के गुजारने का आदी हो जाता है, ठीक है। और ज़्यादातर वक्त जो है ना वो जेल में सोकर गुजारता है, ठीक है। He is trying to killing the time, वो वक्त को कत्ल कर रहा है, मार रहा है, वो स्पेंड कर रहा है, गुजार रहा है। मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट अब नोवेल का स्टार्ट होने लगा इसका ट्रायल। अब ट्रायल में सुबह सुबह इसको लेके जाते हैं अदालत के अंदर। जब वहाँ लेके जाते हैं ट्रायल में तो डिफरेंट लोग जो हैं वहाँ पे इकट्ठे हुए होते हैं और ट्रायल में जिस बंदा जिसको इसने मारा था Meursault ने, अरब पर्सन, उसका मर्डर को जिक्र करने के बजाय ये जिक्र कर रहे होते हैं जी कि जो Meursault है उसकी अपनी मदर की डेथ के ऊपर क्या एटीट्यूड था, क्या बिहेवियर था, ठीक है। तो जब ट्रायल हो रहा है तो फ्रेंच कोर्ट ने भी मार्जिनलाइज कर दिया किसको, अरब को, ठीक हो गया। तो मैंने पोस्ट कॉलोनियल कॉन्टेक्स्ट में साथ साथ डिस्कस किया आपके साथ कि अरब को मार्जिनलाइज कर दिया, अरब अरब का मर्डर उनके लिए एक माइनर थिंग थिंग था, जो चीज़ मैटर कर रही थी उनके लिए वो उसका अब्सर्ड एटीट्यूड था जो उसकी मदर की फ्यूनरल के ऊपर था। और वहाँ पे जो है नर्सिंग हाउस के डायरेक्टर, उनसे पूछा जाता है कि अमर जो Meursault है उसका क्या एटीट्यूड था डेथ के ऊपर अपनी मदर के, तो कहता है इसकी तो आंखों में आंसू भी नहीं थे। मैरी से पूछा जाता है कि मैरी से पूछते हैं कि Meursault का क्या एटीट्यूड था, वो बताती है कि हम लोग ना नेक्स्ट डे कॉमेडी जो फिल्म है वो देखने के लिए गए हुए थे। फिर ट्रायल के नेक्स्ट डे अदालत में दोबारा क्या होता है, एक गवर्नमेंट वकील होता है, लॉयर, जो लॉयर होता है ना वो क्या कहता है Meursault के बारे में कि ये एक मॉन्स्टर की तरह का है, ठीक है। वो इसको मॉन्स्टर के नेम से पुकारता है और कहता है कि इसमें जो है ना कोई भी मॉरल, कोई भी एथिक्स नहीं है जो कि हमारी सोसाइटी के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती हैं। इसकी जो सोच है वो हमारी सोसाइटी से मैच नहीं करती। तो इस बेस पे जो है ना Meursault को मुजरिम साबित कर दिया जाता है और इसको सज़ाए मौत का, सेंटेंस टू डेथ का हुक्म सुनाया जाता है, ऑर्डर दे दिया जाता है।
अच्छा, और मज़े की बात क्या है, इसके अंदर जो अब्सर्ड प्ले होते हैं ना उसमें ट्रेजिक कॉमिक एलिमेंट भी होते हैं। वो एक एलिमेंट ये भी आता है कि जब इसका ट्रायल चल रहा है ना तो ट्रायल पे इसका ध्यान अपने केस की तरफ नहीं है, इसको नहीं पता कि इसके साथ क्या होने वाला है, ठीक है, कोई इसको परवाह नहीं है उस चीज़ की। ये क्या देख रहा है कि बाहर आइसक्रीम वाला गुजर रहा है, ठीक है, और एक चीज़ नोट कर रहा है कि उसका वकील ज़्यादा अच्छा है मेरे वकील से, उसके वकील के वकील के पास ज़्यादा अच्छे आर्ग्यूमेंट्स हैं, वो उसको अप्रिशिएट भी करता है। तो ये सब कुछ चल रहा होता है। अच्छा, अब इसको सेंटेंस टू डेथ सुना दी गई। अब क्या है, अब जेल के अंदर Meursault जो है ना अपनी सज़ाए मौत का इंतज़ार कर रहा है, सेंटेंस टू डेथ का इंतज़ार कर रहा है। और एक दिन ना Meursault की बिल्कुल विश के अगेंस्ट ही एक प्रीस्ट उससे मिलने के लिए आता है जेल में, ठीक है, और उसको कहता है कि तुम जो है ना अपना ये कुफर कुफरी एटीट्यूड ख़त्म कर दो, अपना ये जो तुम नेगेटिव एटीट्यूड है ना वो ख़त्म कर दो, तुम ना माफ़ी मांग लो, तुम गॉड की तरफ वापस आ जाओ, ठीक है, तुम रिडम्पशन थ्रू सफरिंग जो है ना रिडम्पशन कर लो, तुम माफ़ी मांग लो तुम। लेकिन Meursault इनकार कर देता है और कहता है he does not believe in God. दोबारा से वो कहता है, मजिस्ट्रेट की तरह जो वो पादरी भी है ना वो भी यकीन नहीं कर पाता कि Meursault को ईमान की कोई ख्वाहिश नहीं है, ठीक है, और वो नहीं चाहता कि उसको अगली जो लाइफ है इसके बाद वो अच्छी पीसफुल गुजर जाए, तो बड़ा हैरान होता है। फिर Meursault जो है ना उसको अचानक बड़ा ज़्यादा गुस्सा आता है और वो ना पादरी को ना दबोच लेता है और चिल्लाना शुरू कर देता है कि, और चिल्ला के ऊंची ऊंची कहता है कि उसको इस बेमायनी और जो जिस्मानी दुनिया ना सिर्फ और सिर्फ उस पर यकीन रखना है, ठीक है, उसको हेयर आफ्टर पे कोई बिलीफ नहीं है, उसको गॉड पे कोई बिलीफ नहीं है। और फिर उसके बाद जो है ना ये Meursault ये भी कहता है कि इंसानी दुनिया के अंदर जो ये लाइफ गुजार है इसका इस पर भी कोई यकीन नहीं है, ठीक है, कि लोग कैसे रहते हैं, बिहेवियर क्या सोसाइटी के अंदर, सोसाइटी के नॉर्म्स क्या हैं, मुझे इसकी कोई पर, कोई परवाह नहीं है। फर्स्ट टाइम ये मुंह से कन्फेस करता है, यानी कि अब्सर्डिज्म की फर्स्ट टाइम ये फिलोसफी को शो करवाता है यहाँ पे। और इसके बाद जो है इसकी सेंटेंस टू डेथ का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है और यहाँ पे हमारा नॉवल फिर एंड हो जाता है। अब जो Important Questions इसके अंदर एब्सर्डिज्म भी है और करेक्टर ऑफ Meursault भी है। इसके अलावा मैंने आपको पोस्ट कॉलोनियल एलिमेंट्स का बताया और इसके अलावा जो है इसके अंदर एग्जिस्टेंशियलिज्म का कैरेक्टर जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा जो है इसके अंदर निहिलिज्म का भी करेक्टर सॉरी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे वीडियो हो गई complete.
Thank you for watching this video. Please subscribe our channel and share this video with your friends and classmates too. आपका एक सिंगल शेयर बहुत मैटर करता है हमारे लिए।
दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।